हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Hindustan Unilever के बारे में। देखिए, एफएमसीजी सेक्टर का सबसे दमदार खिलाड़ी है और एक भरोसेमंद खिलाड़ी है ये। दो हज़ार छह सौ रुपए के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है, लेकिन अगर हम लंबे समय से देखें तो जब भी बड़ी रफ्तार आई है थोड़ा सा करेक्ट ये जरूर हुआ, लेकिन लंबे समय से इसने उतना अच्छा परफॉर्म भी नहीं किया है जितना हमें बाकी कंपनियों में देखने को मिल रहा है। वीडियो में डिस्कस करेंगे HUL को लेकर कि आने वाले दौर में अगर जिस तरीके के रिसेशन की हम बात कर रहे हैं अगर वो आएगा तो इस पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, क्या ये रिसेशन प्रूफ कंपनी है कि नहीं, और इसके अलावा किस प्राइस पे खरीदारी करना सही रहेगा उसके बारे में भी हम बातचीत करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Hindustan Unilever का जो शेयर है वो अभी ट्रेड कर रहा है दो हज़ार छह सौ बीस रुपये के आसपास, और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो तकरीबन साढ़े तीन परसेंट का ग्रोथ भी है। शेयर था दो हज़ार चार सौ पचास के आसपास, बड़ी रफ्तार पकड़ी, अब वापस ये टूट रहा है और शायद थोड़ा सा और ये करेक्ट होगा, थोड़ी सी और गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी। लेकिन खरीदारी के मौके कहाँ पर होंगे वो भी हम बातचीत करेंगे आगे। एक साल में अगर आप देखोगे तो सिर्फ तेरह परसेंट का ग्रोथ है, सिर्फ तेरह परसेंट का। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो गिरावट जरूर आई थी, दो हज़ार रुपए के नीचे शेयर गया था, और मैंने पहले भी कहा है कि अगर HUL का शेयर अगर आपको दो हज़ार रुपए के नीचे मिल रहा हो, मतलब मत छोड़ना इसको, खरीद ही लेना तब दो हज़ार के नीचे। लेकिन उसके बाद जब तेजी आई, काफ़ी बड़ी रफ्तार आई, तो अभी जो मेरा परफेक्ट लेवल जो मुझे लगता है खरीदारी का वो है दो हज़ार पाँच सौ रुपये के नीचे का लेवल। अगर वहां पर जाता है तब खरीदारी के मौके बन सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि अभी अगर हम देखें तो काफ़ी अच्छी खासी रफ्तार हमने बाजार में देखी ज़रूर, लेकिन HUL में वो तेज़ी नहीं थी। लेकिन मैं कहूँगा कि लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। जिस तरीके की इन्फ्लेशन की अगर हम बात भी कर रहे हैं, अगर लोगों के रोज़गार पर भी दिक्कतें अगर आएगी तो भी लोग अपनी रोज़मर्रा की जो चीज़ें हैं उसको खरीदेंगे। जनरली उन कंपनियों को दिक्कत होती है जो कहते हैं कि भैया हाई प्रोफाइल कंपनी, मतलब कहते हैं कि ऐसी जो लग्जूरियस चीज़ें बनाने वाली कंपनी है उस पर असर पड़ सकता है, जैसे कि ऑटोमोबाइल हो गया और भी कई सारी घड़ी बनाने वाली कंपनी वगैरह हो गई, उन पर थोड़ा सा असर पड़ सकता है। लेकिन जो आपको साबुन देती है, जो, जो आप कहें कि भैया ब्रश वगैरह इस्तेमाल करते हैं, शैम्पू वगैरह, ये रोज़मर्रा की चीज़ है जिसके बिना आप सर्वाइव नहीं कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें बनाने वाली कंपनी Hindustan Unilever है। तो अभी अगर आप देखोगे तो यस सिक्योरिटीज़ ने कहा है कि बेच दो इसको दो और दो हज़ार रुपये और दो हज़ार चार सौ रुपये का टारगेट यहाँ पर रखा है। लेकिन मैं कहूँगा कि जी नहीं, हाँ ये ज़रूर हो सकता है कि शेयर यहाँ से थोड़ा सा जा सकता है, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं कि दो हज़ार चार सौ तक नहीं जाएगा, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि अगर है तो रखे रहो इसको, बेचने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। लेकिन दो हज़ार पाँच सौ रुपये के नीचे अगर जाता है तो आप ऐड कर सकते हो इसको, खरीदारी कर सकते हो यहाँ पर।
HUL में अगर हम देखें तो लार्ज कैप शेयर है ये, 6 लाख करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम थोड़े से कम है, 21 लाख के आसपास के वॉल्यूम है, लेकिन फिर भी शेयर प्राइस को ध्यान में रखते हुए इतने भी वॉल्यूम काफ़ी अच्छे हैं। कंपनी के रेवेन्यू और कंपनी के प्रॉफिट दोनों ही बढ़ रहे हैं, वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर। सितंबर क्वार्टर में 15,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इनका रेवेन्यू था और 2,665 करोड़ का मुनाफा था। तो इनका प्रॉफिट मार्जिन आप देख रहे हो कि कितना बेहतर प्रॉफिट मार्जिन है इनका। 15,000 करोड़ के रेवेन्यू में अगर कंपनी 2,665 करोड़ रुपए कमाती है तो प्रॉफिट मार्जिन इनका काफ़ी तगड़ा है और ये एक अच्छा पॉइंट है इनके लिए। HUL में अगर आप देखोगे तो प्रमोटर इसका यूनिलीवर PLC है और हालांकि होल्डिंग थोड़ी सी ज़्यादा है, 47 नहीं है यहाँ पर कुल अगर मिलाकर अगर हम बात करें तो। LIC के पास भी 4.78% की होल्डिंग है। Hindustan Unilever में अगर हम नज़र करेंगे तो कंपनी में यहाँ पर इनके प्रॉफिट्स पे भी नज़र करें तो इनके प्रॉफिट लगातार बढ़ ही रहे हैं, इनके रेवेन्यू लगातार बढ़ ही रहे हैं और इनके प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो वो भी लगातार बढ़ रहे हैं। हर साल का प्रॉफिट पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा है। इस बार भी अगर आप देखोगे तो कंपनी लगातार अच्छा प्रॉफिट कर रही है। सिर्फ दो ही क्वार्टर में कंपनी ने कम से कम 5,000 करोड़ से भी ज़्यादा का मुनाफा किया है। रफ्तार से बढ़ेंगे, 10,000 करोड़ का प्रोजेक्शन है इनका, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट हो सकता है फाइनेंशियल ईयर 2023 में। कंपनी अच्छा डिविडेंड पेइंग भी है। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो इस साल इसने दो बार आपको डिविडेंड पे किया है, पहले 19 रुपये फिर 17 रुपये, जो कि काफ़ी अच्छा है। पिछले साल भी पहले सत्रह, पिछले साल भी इसने दो बार पे किया था, पहले 17 रुपये फिर 15 रुपये। तो कंपनी अच्छा डिविडेंड भी पे कर रहा है। यहाँ पर अब बात करेंगे बोनसेस की, तो हालांकि दो हज़ार, सॉरी, 1991 में इसने आखिरी बार बोनस पे किया था, उससे पहले कई बार ये बोनस वगैरह पे कर चुका है, ऐसा नहीं कि नहीं किया है, कई बार ये पे कर चुका है, लेकिन लंबे समय से इसने बोनस पे नहीं किया है। और यहाँ तक अगर, अगर हम बात करें इनके स्प्लिट को लेकर भी, तो कंपनी एक बार स्प्लिट भी हुई ज़रूर है साल 2000 में। तो देखो HUL डेफिनेटली काफ़ी बेहतर कंपनी है, FMCG की दमदार कंपनी है, लेकिन डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो इसका जो पी रेशियो है वो थोड़ा सा ज़्यादा भी है, ठीक है। और यही वजह है कि मैं कहता हूँ कि अगर 2500 2400 रुपए के आसपास मिलता है तो खरीदारी के बेहतर मौके हो सकते हैं, क्योंकि तब इसका जो पी रेशियो है शेयर के गिरावट के साथ थोड़ा सा वो भी टूटेगा। सेक्टर पी 48 का है, 72% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। करंट प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा है इसकी इंस्ट्रिक वैल्यू से, तो पहली चीज़ तो ये कि 2600 रुपये पर मैं खरीदने की सलाह नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। मैं कहूँगा कि 2400 से 2500 के बीच में अगर मिले तो मौके बन सकते हैं। खरीदारी का सही मौका भी, क्योंकि शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। अच्छा डिविडेंड भी पे करा है, लॉन्ग टर्म में बैंक एफडी से भी अच्छा पैसा इसने बना कर दिया है। शेयर होल्डिंग के बारे में भी अगर हम देखें तो प्रमोटर के पास 61.90% की काफी बड़ी होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड्स के पास 3.71% है, 8.04 डोमेस्टिक के पास है।
14.04 एफ के पास है, 12.31 रिटेल और अदर्स के पास है। अगर मैं इसको पिछले क्वार्टर से कंपेयर करूँ, जून क्वार्टर से, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे कि एफ ने बहुत बड़ी खरीदारी करी है। 13.30% की एफ की होल्डिंग 14.04 पर आ चुकी है। रिटेल ने अगर यहाँ पर बात करें तब थोड़ी सी बिकवाली हुई है। रिटेल और अदर की 12.60% की जो होल्डिंग थी वो घट के 12.31 पर आ चुकी है। देखो ओवरऑल कंपनी जो है वो काफ़ी बेहतरीन है। और एफएमसीजी सेक्टर देखो यार, हम यही हमेशा कहते हैं कि ये शॉक प्रूफ है, मतलब यहाँ पर आ, उतनी बड़ी गिरावट आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो, क्योंकि अगर HUL की अगर मैं बात करूँ तो कंपनी जिस तरीके की प्रोडक्ट बनाती है वो हमारे रोज़मर्रा की चीज़ें होती है, काफ़ी बड़ा इनका नेटवर्क होता है। कंपनी की ऑनलाइन से लेकर ऑफलाइन तक, इवन छोटे गांव के छोटे किराने स्टोर्स तक बहुत ही बड़ी रीच है। उनके दुकानें, उनकी जो प्रोडक्ट है वो आपको वहाँ तक देखने को मिल जाती है। तो कहीं ना कहीं कंपनी एक अच्छी स्ट्रॉन्ग पोजीशन पर भी है, प्राइसिंग पावर भी रखती है। अगर इन्फ्लेशन बढ़ा तो हमने देखा कि इन्होंने भी अपने जो कुछ प्रोडक्ट्स हैं उसकी कीमतें बढ़ा दी, लेकिन फिर भी उनकी बिक्री होती रही। ऐसा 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 नहीं हुआ कि बिक्री कम हो गई उनकी, वो बढ़ी गई यहाँ पर। तो यही कहूँगा कि खरीदारी करी है, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है 2400 2500 का जो रेंज है वहाँ पर आपकी नज़र होनी चाहिए। इसके अलावा एफएमसीजी सेक्टर से जुड़ी हुई कुछ और कंपनियां भी हैं, जैसे कि अदानी विल्मर है, छः सौ चालीस रुपये का ये शेयर है। डाबर इंडिया है, छः सौ रुपये के आसपास ये भी ट्रेड कर रहा है और इसने भी काफ़ी अच्छी रफ्तार पिछले कुछ दिनों में दिखाई ज़रूर है। मैरिको की बात करें तो पाँच सौ रुपये का शेयर मैरिको का भी है और इसने भी एक बड़ी रफ्तार दिखाई है, अच्छा मूव दिखाया है। और अगर आप चाहते हैं कि इन तीनों में से किसी कंपनी के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं अगला, तो उसका नाम कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना जल्दी वीडियो आएगा उनका भी। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Hindustan Unilever के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.